Hello everyone, my name is Vipin and I welcome you all to ixamBee. So student, आज के इस वीडियो में हम CHSL और MTS के लिए क्वांट के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो क्या हमारी अप्रोच होनी चाहिए, कैसे हम इसे कम टाइम में सॉल्व कर सकते हैं, वो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आज का ये अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो ये जो आप जानते हैं कि 12 बजे आपको SSC CHSL और MTS के एग्जाम को टारगेट करते हुए एक वीडियो की सीरीज चल रही है हमारी, जिसमें हम चारों पांचों सब्जेक्ट को कवर कर रहे हैं, क्वांट, रीजनिंग, जीएस, इंग्लिश, सारी चीजों को हम कवर करते जा रहे हैं, राइट। तो उसी कड़ी में आज हम क्वांट के कुछ मस्ट do question करेंगे। ये क्वेश्चन अगर आपने कर लिए एक बार तो एक क्वेश्चन आपका डेफिनेटली यहाँ से आएगा, और अगर आप वीडियो के लास्ट तक बने रहेंगे तो आपका ये कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा और फिर एग्जाम में आप एक से दो क्वेश्चन सही कर जाएंगे। तो बेसिकली हमारे परसेंटेज के क्वेश्चन है। तो जैसे पहला क्वेश्चन ये है कि what percent will change in consumption of price is increase by 10% and expenditure remain same. अगर हमारा जो कंजम्पशन है वो 10% इंक्रीज हो गया, या कभी-कभी प्राइस हमारा 10% इंक्रीज हो गया, डिक्रीज हो गया, लेकिन उसने एक बात बोली है कि एक्सपेंडिचर हमारा सेम रहे। एक्सपेंडिचर यानी कि जो हमारा खर्चा है, खर्चा हमारा सेम रहे, जो हमारा एक्सपेंडिचर है वो सेम रहे। आप मुझे एक बात बताओ, एक्सपेंडिचर हमारा होता क्या है? एक्सपेंडिचर यानी कि हमारा खर्चा क्या होता है? एक्सपेंडिचर होता ही हमारा कि जो हमारी प्राइस रही होगी, जो हमारी प्राइस रही होगी और जो हमारी क्वांटिटी रही होगी, आप कंजम्पशन भी इसे बोल सकते हैं, क्वांटिटी बोल सकते हैं, कंजम्पशन भी आप इसे बोल सकते हैं, राइट। तो अगर हम प्राइस और क्वांटिटी का प्रोडक्ट कर दें तो हमें एक्सपेंडिचर मिलता है। अगर हमें एक्सपेंडिचर मिलता है तो देखिए कंसेप्ट इसमें ये होता है, एक बहुत अच्छा कंसेप्ट है ये कंसेप्ट। इसमें कुछ इस प्रकार से है भाई कि अगर आपका एक्सपेंडिचर सेम हो, यानी कि अगर आपका खर्चा सेम होगा, तो जो आपका प्राइस और क्वांटिटी होगी ये दोनों आपस में रिवर्स रेशियो में होंगे। मैं क्या कह रहा हूं कि अगर एक आपका एक्सपेंडिचर सेम है, आपका एक्सपेंडिचर कांस्टेंट बना हुआ है, यानी कि जो आपका खर्चा है, मैं इसको लिख देता हूं, ये खर्चा है हमारा, ये हमारा कीमत है और ये हमारी क्या है, मात्रा है, यानी कि क्वांटिटी है। तो अगर आपका खर्चा सेम है, अगर आपका खर्चा सेम है तो जो रेशियो, जो प्राइस और क्वांटिटी का रेशियो होगा वो आपस में रिवर्स होगा। तो आपने ये कंसेप्ट सुना होगा कि जब, जब दो चीजों का प्रोडक्ट सेम होता है तो वो दोनों चीजें आपस में रिवर्स रेशियो में होती हैं। ये आपने कंसेप्ट सुना होगा, बहुत कारगर ये हमारा कंसेप्ट होता है। तो उसी कंसेप्ट का हम यहाँ पे यूज करेंगे। ये कह रहा है कि एक्सपेंडिचर हमारा सेम है, अगर हमारा एक्सपेंडिचर भाई सेम है तो यानी कि हमारा जो प्राइस है ये हमारा क्या है, एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर हमारा सेम है, एक्सपेंडिचर हमारा क्या है, सेम है। तो आप मुझे एक बात बताओ, जो हमारा प्राइस है और जो हमारा क्या है, क्वांटिटी है, उनका रेशियो रिवर्स होगा, प्राइस और क्वांटिटी का रेशियो रिवर्स होगा। तो प्राइस और क्वांटिटी, आप मुझे एक बात बताओ, प्राइस में क्या हुआ, if price increases by 10%, तो 10% की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, 1/10 होती है, 1/10 होती है। तो यानी कि प्राइस हमारा 10 से 11 हो गया।
क्वांटिटी कितनी होगी, ग्यारह से दस हो जाएगी, क्योंकि हम जानते हैं अगर हमारा एक्सपेंडिचर सेम है तो इन दोनों का आपस में रिवर्स रेशियो होता है। तो कह रहा है कि कंजम्पशन में यानी कि क्वांटिटी में आपका क्या चेंज हुआ, तो क्वांटिटी में हमारा भाई एक घटे हमारी क्वांटिटी किस पे, ग्यारह पे। तो एक बटे ग्यारह का मतलब हमारा क्या होता है, एक बटे ग्यारह का मतलब हमारा होता है नौ सही एक बटे ग्यारह परसेंट, नौ सही एक बटे ग्यारह परसेंट। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आप देख पाएंगे option one will be the most appropriate right answer. कहने का इसमें क्या मतलब है और होगा क्या, ये डिक्रीज होगा। क्या होगा, डिक्रीज होगा। यहाँ पे आपको एग्जाम में ये भी दे सकता है कि दो ऑप्शन, यानी कि यहाँ पे हमारी ये क्या होगी, इसमें कमी होगी। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दे सकता है, एक में डिक्रीज लिख के देगा और एक में इंक्रीज लिख के देगा, तो आपका डिक्रीज वाला इसका आंसर होगा। देख पा रहे हैं ना आप, पहले आपकी क्वांटिटी ग्यारह थी, अब आपकी क्वांटिटी दस हो रही है, यानी कि कम हो रही है। तो जब कम हो रही है तो हमारा क्या होता है, डिक्रीज होता है। तो ये कंसेप्ट आपने ध्यान रखना है कि जब दो चीजों का प्रोडक्ट सेम होता है तो वो दोनों चीजें आपस में रिवर्स रेशियो में होती है। ठीक है, क्लियर है ये वाली बात? तो आप बोलोगे बिल्कुल क्लियर है। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे। अगला प्रश्न क्या है कि reduction of twenty five percent in the price of wheat enable Rahul to buy four K G more. बिल्कुल ठीक है, अगर किसी प्राइस में कमी हो गई, माना आपके पास सौ रुपए हैं, ठीक है, मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाता हूं। आपके पास सौ रुपए हैं, इस बार जो है चीनी का मूल्य पच्चीस रुपए है, लेट से ये जून का महीना है, तो जून के महीने चीनी का मूल्य पच्चीस रुपए किलो है, तो आप कितनी किलो चीनी खरीद के ला पाएंगे? आप चीनी खरीद के लाएंगे चार किलो। आप चीनी खरीद के कितनी लाएगा, कितनी ला पाएंगे? चार किलो। अब क्या हुआ कि अगले महीने यानी कि मई के महीने चीनी का प्राइस हो गया पचास रुपए किलो, तो जो आपका खर्चा है सौ रुपए वो तो सेम है, तो अब आप कितनी किलो चीनी खरीद के ला पाएंगे? अब जो है आप दो किलो चीनी खरीद के ला पाएंगे, क्योंकि सौ रुपए है, पचास के हिसाब से दो किलो चीनी। तो आप देख पा रहे हैं कि हमारी कंजम्पशन क्या हो रही है, कम हो रही है, यानी कि हमारी मात्रा कम आ रही है। तो जैसे हमारा प्राइस क्या होता है, प्राइस हमारा इंक्रीज होता है तो कंजम्पशन घटती है, और अगर प्राइस डिक्रीज होगा तो कंजम्पशन बढ़ेगी, यानी कि प्राइस और कंजम्पशन आपस में क्या होते हैं, उल्टे होते हैं। तो यहाँ पे इसी कंसेप्ट का अगर हम यूज करेंगे तो आप क्या बोलोगे हमें, यहाँ पे, यहाँ पे हमसे क्या बोला है कि प्राइस में जो है पच्चीस परसेंट की कमी हो जाती है। तो पच्चीस परसेंट की कमी का मतलब क्या होता है भाई, चार से तीन हो गया प्राइस। पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन कितनी होती है, ट्वेंटी फाइव परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, तो as we know that it is one by four. ठीक है, ये कितनी होती है, एक बटे चार। तो हमारी जो क्वांटिटी होगी, जैसे मैंने बताया कि खर्चा हमारा अगर सेम है तो प्राइस और क्वांटिटी का रेशियो आपस में क्या हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। तो क्वांटिटी हमारी तीन से चार हो जाएगी। ये तो हमारी रेशियो पे बात चल रही है, हमने कितना ज्यादा लिया, एक क्वांटिटी ज्यादा ली, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना ज्यादा है, ये चार किलो ज्यादा है, चार केजी गेहूं कितना है, ज्यादा है, यानी कि एक की वैल्यू चार केजी है। तो ये हमारा पुराना वाला कितना हो जाएगा, बारह किलो, ये हमारा पुराना वाला कितना हो जाएगा, बारह किलो, और ये जो हमारा नया वाला है ये कितना हो जाएगा, सोलह किलो। यानी कि पहले हम बारह किलो खरीद पा रहे थे, पहले हम बारह किलो खरीद पा रहे थे, और जैसे ही प्राइस डिक्रीज हुआ तो हम चार किलो अधिक यानी कि सोलह किलो खरीद पा रहे हैं। यही तो कह रहा है वो कि 25% की कमी के कारण 4 किलो अधिक खरीद पा रहा है वो, तो यानी कि पैसे कितने हैं 240 रुपए। तो उसने हमसे क्या पूछा है कि गेहूं का आरंभिक मूल्य यानी कि पहले गेहूं की प्राइस कितनी थी, तो पैसे तो उसके बाद 240 रुपए ही है, पैसे तो उसके बाद 240 रुपए ही है। क्वांटिटी कितनी करी थी हमने पहले 12 किलो, तो 12 दूनी 24, यानी कि पहले इसका गेहूं का प्राइस था 20 रुपए पर केजी, 20 रुपए पर केजी। अगर हमसे बाद में पूछे तो पैसे तो सेम रहेंगे, लेकिन यहाँ पे आ जाएगा हमारा 16, तो 16 एकम 16 और 16 पंजे 80, ये कितना आ जाएगा फिर 15 रुपए पर केजी, 15 रुपए पर केजी। तो उसने हमसे पूछा है ओरिजिनल रेट, तो ओरिजिनल रेट हमारी कितनी हो जाएगी 20 रुपए पर केजी, 20 रुपए पर केजी। तो बेटा इस टाइप के जब क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो ये हमारा बेस्ट मेथड है। कहने का क्या मतलब है कि दो, दो चीजों का प्रोडक्ट हमारा सेम होता है तो वो दोनों चीजें आपस में रिवर्स रेशियो में होती है। क्लियर है? तो अगर आज के बाद ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा तो इसे आप जो है विद इन सेकंड सॉल्व कर सकते हैं, राइट। अगला क्वेश्चन अगर हम देखें तो अगला इसकी अप्रोच क्या होगी भाई हमारी कि चीनी के मूल्य में 20% की वृद्धि, तो 20% की वृद्धि का मतलब कितना होता है 5 से 6 मूल्य में ना, यानी कि प्राइस में। अब क्वांटिटी देखिए आप, क्वांटिटी क्या हो रहा है, आ, तो क्वांटिटी हमारी कितनी हो जाएगी, क्वांटिटी हमारी 6 से 5 हो जाएगी, एज we know that, ठीक है। लेस शुगर, कितनी शुगर अमित भाई 5 के जी लेस, तो हमारे अकॉर्डिंग तो ये एक कम ले रहा है, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये 5 किलो कम ले रहा है, तो यानी कि इस 6 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इस 6 की वैल्यू 30 हो जाएगी, 30 किलो। इनिशियल वो 30 किलो शुगर ले पा रहा था और बाद में वो कितनी किलो शुगर ले पाएगा, बाद में वो कितनी किलो शुगर ले पाएगा, बाद में वो 25 किलो शुगर ले पाएगा, 25 किलो शुगर ले पाएगा, हो गया ना 5 किलो कम। तो हमसे बोला था चीनी का वर्तमान मूल्य यानी कि करंट प्राइस, तो करंट प्राइस हमें निकालना है तो मैं इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो 25 केजी, पैसे तो सेम रहेगा, पैसा कितना है, पैसा 325 है I think, है ना, 325 रुपए। तो कितना आ जाएगा, 1 केजी का प्राइस कितना आ जाएगा, 25 से कम 25 और 25 7, यानी कि 25 या 75, 13 रुपए पर किलो, 13 रुपए पर केजी हमारा इसका आंसर हो जाएगा, 13 रुपए पर केजी। तो इस टाइप के क्वेश्चन जब आपसे पूछे जाएंगे तो आपकी अप्रोच सही होनी चाहिए, ये इसका बेस्ट मेथड है। मैं फिर से कह रहा हूं कि व्हेन, ये मैं यहाँ पे लिख भी रहा हूं, व्हेन प्रोडक्ट, अभी मैं हिंदी में भी बता दूंगा आपको, when product of two things is same, या कांस्टेंट भी आप बोल सकते हैं, सेम भी बोल सकते हैं, और you can say that constant, then these two, then these two, these two will be, will be in reverse ratio, in reverse ratio. समझ रहे हैं ना आप मेरी बात को, मैं क्या कह रहा हूं यहाँ पे, अगर किसी दो चीजों का गुणनफल, अगर किन्हीं दो चीजों का गुणनफल सेम है तो वो दोनों का अनुपात आपस में क्या होता है, व्युत्क्रमानुपात होता है उनका आपस में, क्या होता है, रिवर्स रेशियो होता है। तो ये आपने ध्यान रखना है कि when product of two things is same then The these two will be in reverse ratio. तो ये इसका कंसेप्ट है। इस कंसेप्ट से ही आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और आपका क्या आंसर आ रहा है आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, ठीक है। सेम कंसेप्ट आपने यूज करना है। तो इस टाइप की चीजें आपको मिलती हैं हमारे सीएचएसएल और mts के एग्जाम में देखने को। तो अगर आपसे कभी ये पूछा जाए, इसका भी आपने आंसर देना है और बताना है आपने कि आपका आंसर क्या निकल के आएगा, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, इस टाइप से आपकी चीजें एग्जाम में पूछी जाती हैं सीएचएसएल और mts के एग्जाम में। तो एक पर्टिकुलर टाइप मैंने आपको कवर करवाया कि ये जो है हमारा जब वृद्धि होती है प्राइस में या कमी होती है, इंक्रीजमेंट डिक्रीजमेंट होता है, तो क्या चेंजेस होते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से अगर आप कुछ पर्टिकुलर कंसेप्ट पढ़ना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें कि सर इस कंसेप्ट पे आप वीडियो बनाइए, मैं कोशिश करूंगा कि जो आपकी रिक्वायरमेंट है उस पर मैं खरा उतरूं, ठीक है। तो मैक्सिमम आपने हमारे इस वीडियो को शेयर करना है और जितने भी बच्चों को आप इसमें ला सकेंगे, क्योंकि फिर आप अपना कंपटीशन लेवल देख पाएंगे कि और बच्चे आंसर कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। तो आपने क्या करना है कि मैक्सिमम शेयर करना है और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। टेलीग्राम ग्रुप में भी आपने जुड़ना है। अगर कोई आपका भाई या आपका कोई रिलेटिव मेंस की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए आप बता सकते हैं, हम चार बजे मेंस के लिए भी एक डेडिकेटेड सीरीज चला रहे हैं जिसमें हम क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश, जीएस और कंप्यूटर को सारी चीज़ों को कवर कर रहे हैं। और ये जो हमारा चल ही रहा है बारह बजे का शेड्यूल, तो इसमें भी आपने हमारे साथ जुड़े रहना है। तो मिलेंगे फिर। आई एग्जाम भी आपके लिए इतना सारा कर रहा है तो आपने भी थोड़ा कोऑपरेट करना है और सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और टेलीग्राम पे भी जुड़ना है आपने। sscbee करके आपको टेलीग्राम इसका लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, राइट। तो मिलेंगे फिर इसी उत्साह उमंग के साथ अगली वीडियो में। Thank you for watching.